बेटा यदि आपने बैच लेट ज्वाइन किया हुआ है तो आप करंट चैप्टर से स्टार्ट करो हर जगह पर, समझ में आ गया। आप फिजिक्स में भी करंट चैप्टर से स्टार्ट करो, केमिस्ट्री में भी स्टार्ट करो, बायो में भी स्टार्ट करो। क्लियर हो गया सर? तो बैकलॉग कैसे करेंगे? बैकलॉग हुआ है उसको वन शॉट से देख लो, समझ में आ गया। बैकलॉग जो है ना उसको वन शॉट से देख लो। अभी बहुत ही बेसिक चैप्टर्स चल रहे हैं तो इसीलिए आपको परेशान होने की जरूरत नहीं है। ऐसे मत काउंट किया करो कि सर मैं चार लेक्चर पीछे हूं। आप हमेशा करंट टॉपिक को पकड़ लो, समझ में आ गया। आपने नया नया यदि बैच ज्वाइन किया हुआ है तो आप करंट टॉपिक को पकड़ लो। जैसे सेल चल रहा है तो सेल के लेक्चर देख डालो, अभी दो ही लेक्चर हुए, फटाफट उनको देख डालो। देख लिया, अब अपने आप जैसे आज संडे है तो आप बाकी के दो लेक्चर्स फटाफट आज देख डालो। क्लियर हो गया। तो इस तरीके से आप क्या करो उसको देख डालो। जैसे मैं आपको एक सिंपल सा एग्जांपल बताता हूं, आप डॉक्टर बन जाओगे, आप मान लो सर्जरी कर रहे हो, पेशेंट का पेट खुला हुआ है, आप सर्जरी कर रहे हो। अब मान लो आपको पता चला कि एक बस पलट गई है, उसमें बहुत सारे पेशेंट हैं, तो मुझे बताओ जरा, क्या आप वो पेशेंट का जिसकी आप सर्जरी कर रहे थे वहीं से पेट वैसे ही खुला छोड़ के भाग के जाके वहां पर आप क्या करोगे, बाकी लोगों को देखोगे? नहीं, आपको पहले इसको फिनिश करना पड़ेगा। तो जब तक ये फिनिश ना हो आप उस पर मत जाओ, वरना ये भी मरेगा और वो भी मरेगा। तो इसीलिए इस बात को आप बहुत अच्छे से समझ लो कि आपको करना क्या है कि अभी जो आपके करंट टॉपिक है, इन करंट टॉपिक को आपको जंप से करना है। जम के करो। जब ये करंट टॉपिक आपके जम के हो जाए नेक्स्ट 15 डेज, उसके बाद आप बैकलॉग पे जाओ। कभी भी बैकलॉग को एकदम से मत उठाओ। बैकलॉग को हमेशा जब आप रिदम में आ जाओ, क्योंकि पहले आप आओगे, इतनी देर आप क्लास देखोगे, आपकी आंखें दुखेंगी, आपको बैठने में दिक्कत होगी, आपको लिखने में दिक्कत होगी, आपको चीजों में समझने में दिक्कत होगी। पहले आप एडजस्ट हो जाओ, एडॉप्ट कर जाओ, समझ में आ गया, एडॉप्ट कर जाओ इस सिचुएशन को, उसके बाद 15-20 दिन बाद आप बैकलॉग को उठाना। क्लियर हो गया? ये मैंने आपको स्ट्रेटजी बना दी। यदि आप इस स्ट्रेटजी को फॉलो करोगे आपको सिलेक्ट होने से कोई नहीं रोक सकता। मैं ये मान के पढ़ा रहा हूं, ये मान के पढ़ा रहा हूं, आप लाइफ में पहली बार पढ़ाई कर रहे हो, समझ में आ गया। इससे फायदा ये होगा। और याद रखना, कभी 2x पे मत देखना मेरे लेक्चर्स, समझ में आ गया, कभी 2x पर मत देखना, हमेशा उसको प्रॉपर अटेंड करो। अदरवाइज यदि आप 2x में देखोगे तो समझते टाइम 2x नहीं करना, रिवीजन के टाइम में तुम 20x करो, समझो आराम से। कभी भी 2x पर समझने के लिए मत देखो, हर सब्जेक्ट में याद रखना। रिवीजन के लिए आप उसको 20x पे कर लो, चाहे चाहे 200x पे आप कर लो, लेकिन हमेशा समझो आराम से, समझ में आ गया। अदरवाइज आपका ये साल वेस्ट हो जाएगा, याद रखना। क्लियर हुआ? और याद रखना, जनरली ऐसा लोग मतलब ऐसा कर लेते हैं कि भाई लास्ट ईयर हमको आता था 590 नंबर आए, हम जल्दी क्विकली रिवीजन कर लेते हैं, क्वेश्चन प्रैक्टिस कर लेंगे, क्वेश्चन ही क्वेश्चन प्रैक्टिस कर लेंगे, 10 नंबर भी बढ़, नहीं बढ़ते, मुश्किल से 15 नंबर बढ़ते हैं। समझ में आ गया? ट्रस्ट करो, क्लियर है। कितने सारे एग्जाम्पल्स मेरे सामने पड़े हुए हैं, मैं आपको बता सकता हूं, तो इस बात को समझो, ऐसे पढ़ाई करो। अब जैसे पहली बार कर रहे हो, भूल जाओ कि आपने पहले कुछ किया था। यदि ऐसे पढ़ाई करोगे ट्रस्ट करना, ट्रस्ट करना, आपके मार्क्स कितने भी बढ़ सकते हैं। लेकिन ये मान के करोगे कि यार पहले कुछ आता था, अब हमको जो है बस हमको क्वेश्चन प्रैक्टिस करनी है, तो वो पहले जो आता था ना वो पहले की मेहनत की वजह से आता था। समझ में आ गया? इसकी मेहनत से नहीं आता था। ये समझ लो आपका नया जन्म हो गया। पिछले जन्म में आपने क्या कार खरीदी थी, क्या घर बनाया था, उसका भी इस जन्म में कोई लेना देना नहीं। ये नया जन्म हो गया, बस इस बात को समझो।